नमस्कार दोस्तों, Health Healing and Homeopathy के इस नए video में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। मैं doctor S P Dey, consultant homeopathic physician from Siliguri, West Bengal, Bharat से आपके लिए आज लेके आया हूं आप ही लोगों के रिक्वेस्ट से एक नया video जो है Homeopathy Medicine कब लेना चाहिए, कब लेने से वो ज़्यादा काम करता है, क्या कोई टाइम फैक्टर है, क्या कोई सीजन फैक्टर है, कौन-कौन से फैक्टर है Homeopathy Medicine के लिए। और अक्सर हम लोग जो Homeopathy Medicine के बारे में सुनते आते हैं कि फलाना मेडिसिन फलाना लेना चाहिए, फलाना मेडिसिन ऐसे टाइम पे लेना चाहिए, इसको रात में नहीं लेना चाहिए, इसको दिन में नहीं लेना चाहिए। इस टॉपिक के ऊपर मैंने पहले भी video दिया है कि Homeopathy Medicine, how homeopathy medicine best act, homeopathy medicine का पावर कैसा होना चाहिए, Homeopathy Medicine कब लेना चाहिए, कब नहीं लेना चाहिए। लेकिन मेरे एक व्यूअर ने मुझको अचंभित करते हुए एक क्वेश्चन पूछा है कि पर्टिकुलर ये नोसोड या सार्कोड्स मेडिसिन मेंस्ट्रुएशन के टाइम फीमेल ले सकते हैं कि नहीं, फुल मून न्यू मून में ये ले सकते हैं कि नहीं। ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स उन्होंने पूछा है, एक बड़ा क्वेश्चन मुझको किया है। तो मैंने उनको बोला था कि आपका ये कॉन्फ्यूजन दूर करने के लिए आपके लिए ही खास या आपके जैसे सैकड़ों जो Homeopathy लवर्स है जो Homeopathy Medicine लेते हैं उनके लिए मैं एक video जरूर लाऊंगा। तो मेरा ये कोशिश है। अगर video को अच्छा लगे तो बेल आइकॉन को प्रेस करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आप लोग देखते तो हैं बहुत सारे लोग हैं जैसे सब्सक्राइब नहीं करते चैनल को। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोगों को उत्साह आता है। और अगर आप जानना चाहते हैं कमेंट्स में कि क्या नया टॉपिक के ऊपर Homeopathy रिलेटेड आप video देखना चाहते हैं तो उसके ऊपर मैं video लाने का कोशिश करूंगा। तो चलिए जो हम लोगों का टॉपिक है उससे बात करते हैं। सबसे पहला जो दोस्त फैक्टर है दोस्तों वो है Homeopathy Medicine अगर राइटली सिलेक्टेड हो तो चाहे आप वो दिन में ले, चाहे वो रात में ले, चाहे वो कभी भी ले, आप ले सकते हैं बेझिझक, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। Homeopathy में हम लोगों का फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर अभी हो गया है, कभी-कभी तो, अ, वो थर्ड ईयर फाइनल ईयर में भी पढ़ाया जाता है। लेकिन हम लोग जब स्टूडेंट्स थे Homeopathy के, तब हम लोगों का फर्स्ट ईयर से ही एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाता था, उसको बोला जाता है Organon of Medicine and Homeopathic philosophy, that is called bible of the homeopathy. Doctor C F S Hahnemann जब खुद Homeopathy का इन्वेंशन किए थे तब उन्होंने कुछ सालों बाद, मेरे हिसाब से 1810 वगैरह होगा, तो उस टाइम में फर्स्ट उन्होंने जो किताब लिख के Homeopathy का ऑफिशियल इन्वेंशन किया था उसको बोला जाता है Organon of Medicine edition 1।
तो ये ऑर्गेनॉन ऑफ मेडिसिन जो है ये है प्रिंसिपल्स ऑफ Homeopathy. इसमें बहुत ही अर्ली चैप्टर्स में ही बोला गया है medicines act unprejudicedly, medicines act in all circumstances in every individual. अभी यहां पे समझना होगा Homeopathy में रेमेडी या मेडिसिन किसको बोला जाता है। Until and unless properly selected, homeopathy में आप किसी को होम्योपैथिक रेमेडी या मेडिसिन नहीं बोल सकते। मेडिसिन मीन्स जो आपके ऊपर काम करेगा, रेमेडी मीन्स जो आपके ऊपर काम करेगा। भले ही हम लोगों के Homeopathy में ड्रग मेडिसिन रेमेडी का अलग एक, अ, डेफिनेशन होता है, जो हम लोग किताब में पढ़ते हैं, वो हम लोगों का, उम, फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्री में भी है, उसको हम लोग छोड़ देते हैं। तो ऐसा Homeopathy मेडिसिन जो आपके बीमारी के लिए काम करेगा, आपको ठीक करने के लिए काम करेगा, इसको हम लोग Homeopathy में रेमेडी बोलते हैं। लेकिन it should be properly selected. एक बीमारी के लिए चार, पाँच, दस मेडिसिन एक साथ में Homeopathy दुकान से खरीद के अगर आप लेते हैं, किसी भी यूट्यूब वीडियो देख के या यूट्यूब के डॉक्टर से इम्प्रेस होके आप ऑनलाइन कंसल्टेशन लेने के बाद, या आप फिजिकली जाके किसी भी Homeopathy डॉक्टर को दिखाए, वो अपने क्लिनिक से चार पांच दवाई आपका दे दे एक ही प्रॉब्लम के लिए या ये दो प्रॉब्लम के लिए, तो इसको homeo-, against the Homeopathy principle माना जाता है। इसको Homeopathy Medicine हम लोग नहीं बोल सकते। ये होम्योपैथिकली नेम्ड है बट ये होम्योपैथिकली सिलेक्टेड नहीं है। होम्योपैथिकली कैसे मेडिसिन सिलेक्ट करना पड़ेगा इसके ऊपर मेरा एक पूरा प्लेलिस्ट है कि homeopathy doctor what you should know. खाली मेरे, खाली मेरे यूट्यूब चैनल पे ही ऐसा कोई प्लेलिस्ट है जिसमें Homeopathy का सच्चाई बताया गया है, Homeopathy Medicine कैसे सिलेक्ट हुए हैं ये बताया गया है, Homeopathy Medicine सिलेक्ट करने का सही तरीका, what is constitutional medicine, miasmatic medicine, everything is explain, आप लोग जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोगों का है कि Homeopathy Medicine सिलेक्शन हो गया, अभी उसको kaise le. मेरे जो व्यूअर थे उन्होंने पूछा था कि मेंस्ट्रुएशन के time, full moon new moon के टाइम हम लोग ले सकते हैं कि नहीं। तो दोस्तों ये कोई फैक्टर नहीं है, अगर आपका मेडिसिन सिलेक्शन सही रहे तो आप कभी भी Homeopathy Medicine दे सकते हैं। हाँ, कुछ कुछ मेडिसिन का हम लोगों का नियम होता है, जैसे बोला गया है नाक्स भूमिका रात में सोने से पहले लेने से अच्छा काम करता है, सल्फर या ऑल द सोरिक मेडिसिन सुबह नींद से जागने के बाद खाली पेट में लेने से अच्छा काम करता है। डीप एक्टिंग पॉलीक्रेस्ट मेडिसिन मैं खुद, इंक्लूडिंग एंटीसोरिक मेडिसिन, मैं खुद मेंस्ट्रुएशन के टाइम नहीं देता हूं।
ऐसे कुछ कुछ एक्सपीरियंस बेस्ड है कि ये मेडिसिन इस टाइम में लेने में काम करता है, ये मेडिसिन ये डॉक्टरों के लिए है, ये कॉमन मैन के लिए नहीं है। ऐसा कोई डिक्टर्म कॉमन इंसान अगर पकड़ के चलेगा तो उसका कॉन्फ्यूजन बढ़ेगा। कॉमन अगर आदमी आप है, आप Homeopathy Medicine ले रहे हैं, तो आप लोगों को ये समझ के चलना चाहिए कि मैं जो Homeopathy Medicine ले रहा हूं मुझको ठीक नहीं कर पा रहा है, मेरा प्रॉब्लम कम नहीं कर पा रहा है, ये Homeopathy Medicine का गलती नहीं है, Homeopathy सिस्टम में मेरे बीमारी के लिए इलाज नहीं है ऐसा नहीं है, ये डॉक्टर का गलती है, Homeopathy Medicine ठीक से वो सिलेक्ट नहीं कर पाए। Until and unless homeo purely surgical कुछ disorder, extreme level of emergency, इसके ऊपर भी मेरे वीडियो है कि Homeopathy Medicine कौन सा बीमारी को ठीक कर सके या कौन सा बीमारी को ठीक नहीं कर सकता है। जो भी Homeopathy रिलेटेड क्वेश्चंस है, कौन सा बीमारी को ये ठीक कर सकता है, ये इतना भी जो भी बीमारी का नाम देके, मेरा नाम देके यूट्यूब में सर्च कीजिए, क्वेश्चन डाल के मेरा नाम पे यूट्यूब पे सर्च कीजिए, आपको उससे रिलेटेड वीडियोस आपको मिल जाएंगे। लेकिन कोई भी नोसोड हो, सार्कोड्स हो, Homeopathy Medicine हो, कोई भी ग्रुप का Homeopathy Medicine ले लीजिए, ऐसा नहीं है कि मैं अगर जरूरत पड़े तो कोई डीप एक्टिंग मेडिसिन मेंस्ट्रुएशन के, मेंस्ट्रुएशन के टाइम फीमेल्स को नहीं दूंगा या लैक्टेशन, लैक्टेटिंग मदर्स को मैं नहीं दूंगा। अगर जरूरत पड़े तो पर्टिकुलर ड्रग का जो एक दवाई है उसका जो एक्सपीरियंस्ड बेस जो मेट्रिया मेडिका में है उसके ऊपर बेस करके मैं प्रिस्क्रिप्शन करूंगा। वो भले ही ऐसा है, लिखा अगर है भी कि ये मेडिसिन आप मेंस्ट्रुएशन के टाइम नहीं दे, अगर जरूरत पड़े, अगर पेशेंट का नीड अर्जेंसी ऐसा हो मुझको देना चाहिए तो मैं दूंगा, वो काम भी करेगा। हाँ, dose should be control, potency should be control in doctor's hand, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि एक पेशेंट मुझको ऐसा कोई प्रॉब्लम लेके आया जो उसी टाइम में उसका treatment अगर मैं नहीं शुरू करूंगा तो वो चार पांच दिनों में बहुत ज़्यादा सीरियस स्टेज में पहुंच जाएगा। तो मुझको antipsoric deep acting medicine during menstruation, during pregnancy भी देना जरूरत है। लेकिन इसका उस टाइम का डोज क्या होगा, उस टाइम का पोटेंसी क्या होगा, इसका कोई जनरल नियम नहीं है। ये बात आप लोग दिमाग में बैठा लीजिएगा दोस्तों। बहुत सारे ऐसे किताब हैं जहां पे आपको बोला जाएगा प्रेगनेंसी के टाइम 200 power, pregnancy time 1 M power, pregnancy time high power, pregnancy के टाइम लो पावर, मेंस्ट्रुएशन के टाइम फलाना पावर। ऐसा कोई भी जनरल नियम नहीं है। पेशेंट का कंडीशन, पेशेंट का ससेप्टिबिलिटी, उसके हिसाब से हम लोग देखेंगे कि पेशेंट को कौन सा पोटेंसी देना, पावर देना और कितना बार रिपीटेशन करना उस टाइम जरूरी होता है। इसीलिए मैं हर टाइम एडवोकेट करते रहता हूं, इतना झमेला में मत जाइए। Always consult a good homeopathy doctor who Who is institutionally qualified, BHMS और एमडी, एंड जिनका एक्सपीरियंस है, आप जो बीमारी को दिखाना जा, दिखाने जा रहे हैं इस टाइप के केसेस के ऊपर, इस टाइप के केसेस के ऊपर उनका नॉलेज है, कुछ आर्टिकल्स है, कुछ वीडियोस है या रिव्यूज़ है, कुछ भी एक होना चाहिए, तब जाके वो डॉक्टर को आप दिखाइए, ऑनलाइन दिखाइए, फिजिकल दिखाइए, ऑफलाइन दिखाइए, लेकिन आपको वेरीफाई होके जाना पड़ेगा, क्योंकि आप अपना ज़िंदगी, अपना शरीर एक ऐसे आदमी के ऊपर कभी भी मत छोड़िए जो झोला छाप है। यूट्यूब में भी आजकल Homeopathy झोला छाप डॉक्टर्स का बहुत ज़्यादा तादाद में वो लोग आ रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, गले में स्टेथो डाल के दो भाई बैठ जाते हैं स्क्रीन के दोनों साइड्स में, और व्यूज़ होते हैं बहुत सारे, जर्मन दवाई, ये दवाई, वो दवाई, हर बीमारी के लिए बोलते रहते हैं और हर बीमारी के लिए वो लोग पड़ा पड़ा हुआ बात बोलते रहते हैं। लेकिन ऐसे बहुत सारे Homeopathy डॉक्टर्स हैं, आप Homeopathy डॉक्टर्स का डिग्री जरूर चेक कीजिए, कहाँ से पास किए, कितना दिन तक वो क्लिनिक कर रहे हैं, कौन कौन से केस वो ठीक किए हैं। यूट्यूब में अगर चैनल है अपना क्योर्ड केस का कुछ भी विवरण वो लिखित में, पोस्ट में, कम्युनिटी पोस्ट में, वीडियोस में दे रहे कि दे रहे नहीं दे रहे, उनका नॉलेज कैसा है, उनका डेप्थ कैसा है, प्योरिटी फॉर्म ऑफ Homeopathy कैसा है, ये देख के ही आपको डिसीजन लेना है कि मेरा जो प्रॉब्लम है उसको मैं इनके हाथ में दूंगा कि नहीं दूंगा। वरना ये सब कन्फ्यूजन, ये सब बनी बनाई हुई बातें ऐसे अक्सर बहुत सारे सीनियर होम्योपैथ भी करके गए हैं कि इस मेडिसिन को ऐसा नहीं देना चाहिए, इस मेडिसिन को कॉफ़ी के साथ नहीं, इस मेडिसिन को प्याज के साथ नहीं। मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखा है, अगर मेडिसिन राइटली सिलेक्टेड है तो it acts all time in all circumstances. जो हम लोगों का Homeopathy किताब में सॉरी लिखा लिखा गया है वो कभी भी गलत नहीं है। तो दोस्तों अगर वीडियो को काम का लगे, इसको अपने Homeopathy लवर्स जो फ्रेंड्स है, Homeopathy प्रैक्टिशनर्स है, स्टूडेंट्स है, उनमें स्प्रेड कर दीजिएगा। फेसबुक व्हाट्सएप में आप इसको शेयर कीजिएगा। अगर आप वीडियो चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। दोस्तों नमस्कार।